अगर हम बात करें टीजीटी में वैकेंसी की तो साढ़े तीन हजार वैकेंसी है, जिसमें जो बालक वर्ग है यानी जो बॉयज स्कूल हैं वहां पे जो वैकेंसी है वो है टोटल बत्तीस सौ तेरह। जो फीमेल्स हैं वो बालक वर्ग में यानी बॉयज स्कूल में या बॉयज सेक्शन में अप्लाई कर सकती हैं, बट जो बॉयज हैं जो मेल कैंडिडेट्स हैं वो फीमेल सेक्शन में या बालिका वर्ग में अप्लाई नहीं कर सकते। तो एक तरह से फीमेल्स के लिए ये अपने आप में यहाँ पे रिलैक्सेशन है कि उनके लिए तीन सौ कुछ वैकेंसी है, बट ये बत्तीस सौ तेरह में अगर वो चाहें दोनों में से एक चूज करके अपना अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, तो जनरल में हम देख रहे हैं इंग्लिश सब्जेक्ट की जब हम बात कर रहे हैं, क्योंकि टीजीटी पीजीटी की बात हो रही है तो क्या होगा यहाँ पे सब्जेक्ट की बात होगी कि आपने ग्रेजुएशन किया होगा, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया होगा या बीएड किया होगा ग्रेजुएशन के साथ। तो इंग्लिश की अगर हम बात करें, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की भी अभी बात करेंगे, ठीक है। तो इंग्लिश की अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी में कुछ दो सौ पचहत्तर वैकेंसी है। इसके अलावा हिंदी में अलग अलग ये आप देख ही लेंगे, ये लिस्ट भी मैंने आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दी है या कर दूंगी। इसके अलावा पूरी डिटेल्स आपको वहां मिल जाएंगी। टोटल मिलाकर के बत्तीस सौ तेरह वैकेंसी है पंद्रह सब्जेक्ट्स में। इसमें फिजिकल एजुकेशन से लेके साइंस से लेके होम साइंस से लेकर के मैथ्स तक सारी अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं। अगर हम बात करते हैं बालिका वर्ग की यानी गर्ल्स सेक्शन की, तो यहाँ पे तीन सौ छब्बीस वैकेंसी है। तो आप देख सकते हैं जहां वैकेंसी आपको लगे कि सूटेबल है तो फीमेल्स तो मेल सेक्शन में भी अप्लाई कर सकती हैं। अगेन यहाँ तेरह सब्जेक्ट की वैकेंसी है। टीजीटी की ये बात हो रही है। पीजीटी की अगर हम बात करते हैं तो प्रवक्ता जिसको हम कहते हैं, इसमें बालक वर्ग में पांच सौ उनचास यानी साढ़े पांच सौ पीजीटी के लिए और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर और फीमेल वर्ग में आपका पिछहत्तर सीट्स हैं। ठीक है, इतनी बात। अलग अलग सब्जेक्ट्स यहाँ गिवन है, ये आप खुद भी पढ़ सकते हैं डिटेल में। एज की बात अगर हम करें तो हम कह सकते हैं इक्कीस वर्ष से या इक्कीस से लेके साठ वर्ष तक अगर आप कहीं भी आते हैं तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। टेट और सीटेट की जरूरत इसमें है या नहीं है आगे बात करेंगे, वैसे जरूरत नहीं है। ठीक, तो इक्कीस से साठ वर्ष की उम्र अगर आपकी है। अच्छा, इसमें सबसे पहले अदर स्टेट की बात करें तो अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं, बट उनको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। जैसे दिल्ली में जो वैकेंसीज आती हैं Delhi subordinate services selection board की, वहां भी जो कैटेगरी का रिजर्वेशन है या किसी भी तरह का रिलैक्सेशन अदर स्टेट कैंडिडेट्स को नहीं मिलेगा, अप्लाई वो कर सकते हैं। ठीक, एलिजिबिलिटी की यानी बात करें अगर हम पात्रता की, तो अपियरिंग में आप नहीं भर सकते। कोई भी भारतवर्ष में ऐसा फॉर्म है नहीं जिसमें नौकरी के लिए आप अपियरिंग में भर दें। अपियरिंग का मतलब क्या है कि आप सेकंड ईयर में हैं, फाइनल ईयर में हैं, अपने टीचिंग ट्रेनिंग के, बीएड के या कोई भी और अगर इक्विवेलेंट डिग्री है तो, तो उस केस में आप ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। जिस दिन लास्ट डेट है यानी नाइन्थ जुलाई को अगर लास्ट डेट है, उससे पहले अगर आपका रिजल्ट आ जाता है तो वेल एंड गुड। ठीक, सीटेट इसमें नहीं चाहिए, सीटेट या टेट नहीं चाहिए। ठीक, अदर स्टेट्स कैंडिडेट्स बिल्कुल अप्लाई कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बस रिलैक्सेशन उनको नहीं मिलेगा। ठीक, वन एप्लीकेशन यानी आप एक सब्जेक्ट में एक ही एप्लीकेशन, एक ही फॉर्म फिल कीजिएगा। अगर मल्टीपल सब्जेक्ट्स में आपको लगता है आप एलिजिबल हैं, आपके पास डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स थे, कॉम्बिनेशन बनता है, तो आप अलग अलग एप्लीकेशन डाल सकते हैं, बट एक सब्जेक्ट में एक से ज्यादा अगर आपकी एप्लीकेशन होगी तो दिक्कत होगी। ठीक, आगे बढ़ेंगे। बात रही सब्जेक्ट की, उस पर अभी आएंगे, जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है आपका। एग्जाम पैटर्न की अगर बात करते हैं तो ये ऑफलाइन मोड में एग्जाम होगा। ऑफलाइन समझते हैं आप, वो जो गोले भरने वाला ओएमआर शीट वाला एग्जाम, बहुत कम ही पेपर बचे हैं। मुझे लग रहा है यूपी की ही परीक्षाएं बची हैं जिसमें ओएमआर का प्रयोग अभी तक हो रहा है। दिल्ली में भी ज़्यादातर जो है वो ऑनलाइन कर दिए गए हैं, सीटेट ने भी ऑनलाइन कर दिया है, तो मोड अभी तक ऑफलाइन है। कई लोगों के लिए अच्छी बात हो सकती है कि वो ओएमआर शीट भरें वहां पे। दूसरा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो हम कह सकते हैं नो नेगेटिव मार्किंग। इसके अलावा दो घंटे का पेपर है, एमसीक्यू बेस्ड होगा, यानी बहुविकल्पीय प्रश्न, चार ऑप्शन जो आपके सामने होते हैं, 125 क्वेश्चन होंगे, फोर मार्क्स ईच, यानी 500 नंबर हो गए टोटल। ठीक है, टीजीटी की बात कर रहे हैं, इतनी बात क्लियर है। ये हुआ एग्जाम पैटर्न, क्लियर है ये बात। सब्जेक्ट आपका ऑब्वियसली अच्छा होना ही चाहिए। अब बात आती है टीजीटी और पीजीटी को लेकर के एलिजिबिलिटी या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की। जब हम बात कर रहे हैं यहाँ तो टीजीटी में सिंपल है कि आपने ग्रेजुएशन किया हो, ग्रेजुएशन किया हो, स्नातक आपने पास किया हो, प्लस आपका बीएड, आपने अपनी जो डिग्री है वो कंप्लीट की हुई हो। अब इसमें ग्रेजुएशन में क्या है कि आपके पास जिस भी सब्जेक्ट से आप जा रहे हैं, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, मैथ्स हो, कोई और सब्जेक्ट हो, एटलीस्ट टू इयर्स आपने वो ग्रेजुएशन में पढ़ा हो, तीन भी पढ़ा होगा तो चलेगा, बट एटलीस्ट टू इयर्स आपने वो पढ़ा हो, साथ में आपकी बीएड हो। ठीक, इतनी बात क्लियर है हमें। ये बात हो गई किसकी, टीजीटी की। ठीक, अब बात करते हैं हम पीजीटी की। अगर बात पीजीटी की करते हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पे मास्टर्स चाहिए होता है, यानी एमए या फिर जो भी एमएससी कुछ भी हो सकती है। तो मास्टर्स प्लस, इसको मास्टर्स ही लिख लेते हैं क्योंकि सबने एमए नहीं किया होगा, मास्टर्स आपके सब्जेक्ट में प्लस आपका बीएड। ठीक है, तो आप हो गए फिर एलिजिबल किसके लिए, पीजीटी के लिए। तो ये कहानी हुई एलिजिबिलिटी की। डिटेल में आप एक बार वो जरूर पढ़िएगा जो भी एडवर्टीजमेंट है, कोई भी कितना भी बताए, बट जरूरी है क्योंकि आपको अपने सब्जेक्ट का जो नॉलेज है वो पता है कि आपके पास कौन सा सब्जेक्ट कितने टाइम रहा है। तो दो साल का कॉम्बिनेशन आपका होना चाहिए कि बेसिकली दो साल आपने सब्जेक्ट पढ़ा हो जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप जा रहे हैं एग्जाम देने। एसएसटी की अगर हम बात करते हैं तो चार सब्जेक्ट होते हैं, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और ये आपका कौन सा बचता है फोर्थ, इकोनॉमिक्स। तो इन चारों में से किसी दो का कॉम्बिनेशन आपके पास हो दो साल के लिए एटलीस्ट, प्लस बीएड। ठीक, टेट यहाँ नहीं चाहिए। Ninth June to ninth July ये एप्लीकेशन फॉर्म कुछ एक साढ़े सात सौ और वो कैटेगरी वाइज है फी जो है, तो अप्लाई आप कर दीजिए। और ये अप्लाई जो होगा ये ऑनलाइन मोड में होगा, बिल्कुल पूरी तरह से ऑनलाइन है। तो आप ऑनलाइन वेबसाइट पे जाके, मैं नीचे लिंक दे दूंगी, तो ऑनलाइन आप अप्लाई कर दीजिए या किसी साइबर कैफे से करा सक कैफे से करा सकते हैं, बट वहाँ रिस्क और ज़्यादा रहता है, तो थोड़ा सा ध्यान से फिल कराइएगा अपना फॉर्म, कोई भी डिटेल गलत ना हो, फोटो गलत ना हो, सिग्नेचर गलत ना भरे, सारी चीज़ों पर ध्यान रखिएगा, है ना, ताकि बाद में दिक्कत ना हो। ठीक है, तो इतनी हुई बात आज की इस वैकेंसी के बारे में। अब किसी का कोई भी एक्स्ट्रा डाउट है तो पूछ लीजिए। ये मेन चीज थी जो हमें डिस्कस करनी थी, जो मेन मेन हाईलाइट्स थी इस वैकेंसी की, यूपी टीजीटी पीजीटी की, वो हम डिस्कस कर चुके हैं।
और ये वैकेंसी आई है तो आगे सुपर टेट की भी हम बात सोच सकते हैं कि जल्द देखने को मिले। बाकी केवीएस वगैरह को लेकर के बहुत आप लोगों में ये है कि कब आएंगी कब आएगी, उस पर भी चर्चा करेंगे एक आध दिन में, डोंट वरी। अब कुछ और पूछना हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिए। आज के लिए इतना ही रखते हैं। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक शेयर आप कर दीजिएगा, है ना।